आपकी कुकिंग को आसान करने के लिए मैं चाहती हूँ कि आपकी कुकिंग आसान हो और डिश भी ला जवाब बने आज मैं जो रेसिपी लेकर आई हूँ वो सिर्फ चार इंग्रिडियंट से बनती है और इतनी फास्ट बनती है कि मिंटो में बनेगी और आप देखेंगे कि इतनी लाजवाब डिश तयार होगी आज बनाने जा रही हूँ मैं वनीला बेक योगर्ट तो चलिए शुरू करते ह हैं सबसे पहले अवन को 180 डिग्री पे प्रिहिट होने के लिए रख देंगे सबसे पहले हम बॉल में ले लेंगी दही दही मैंने लिया है यहां पर आधा कप और इसके साथ में डाल देंगे कंडेंस मिल्क ये इसमें मिक्स कर देना है अब इन दोनों को जो है अच्छे से म करने में आसानी रहे है अब हम इसे जग में ले लेंगे ताकि पोर करने में आसानी रहे यह मेरे पास रेमिकन मोल्च है इसके अंदर ले लेंगे हम इसमें पोर कर दें अब हम एक ओवन प्रूफ ट्रे लेंगे दोनों को इसमें रख दें और इसके अंदर डाल देना है हमने पानी और इससे अब हम बेक करेंगे वन एक टिगरी पे तीस से पैथिस मिनिट के अब हम उसे अवन से बाहर निकाल लेते हैं यह एकदम गरम है इसको बाहर निकाल के रख लेते हैं और इसे बिल्कुल ठंडा होने देंगे उसके बाद हम इसे फ्रिज के अंदर ठंडा होने के लिए रखेंगे फ्रिज से हमने इनको निकाल लिया है और एकदम सेट भी हो गए है अब हम इसे चाहें तो एक मेंट लिव से इसको गानिश कर देंगे कितना अच्छा लग रहा है है ना जवाब रेसिपी रमजान के लिए ये एक और आसान रेसिपी बिल्कुल तयार तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी इसके फिटबेक मुझे जरूर दें इस वीडियो को लाइक करें शेर करें और अब तक आपने अगर सब्सक्राइब नही की रेसिपीक के साथ इन शमी ब्यान दे प्लेट तब तक के लिए बाइए इत हल्दी, स्टे हल्दी एडड कीप कुकिंग